कैसे हैं आप सब? तो आज के इस वीडियो में मैं आप सभी बच्चों को क्लास ट्वेल्थ English Elective इस वीडियो में टॉप 40 MCQ बताऊंगा जो आपके एग्जाम में आएंगे। तो आप सभी बच्चे इस वीडियो को लास्ट तक बने रहिएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों को शेयर जरूर कर दीजिएगा। इससे पहले भी देखिए English Elective के बहुत से सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन चैनल पर अपलोडेड है, तो उन वीडियो को देखिए और अपने अपने एग्जाम की तैयारी अच्छे से करिए। तो चलिए वीडियो को शुरू किया जाए। सबसे पहले देखिए सवाल आपके पास है कि who is the writer of the story I sell my dream. देखिए I sell my जो ड्रीम आपका चैप्टर है, इसके लेखक का क्या नाम है हमें ये बताना है। तो इसके जो लेखक है, आपने चैप्टर पढ़ा हुआ है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं पढ़ा हुआ तो कोई दिक्कत नहीं है। याद रखिए इसके चैप्टर का नाम है Gabriel Garcia Marquez. Option number three क्या हो जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा। और ये वीवीआई सवाल है, देखिए एक सवाल आपसे पूछा जाएगा राइटर से और चैप्टर का नाम आपसे पूछा जाएगा, ठीक है। फिर अगला सवाल है what sound does Evelyn hear that reminds her of mother's day. देखिए एवलिन देखिए कौन सी उसकी कह सकते हैं बात सुनाई देती थी माता जी की, जो उसके मम्मी माता जी की याद आ जाती थी, ये हमें बताना है। आ चर्च बेल होगा, यहाँ पर चर्च लिखा गया C H U R C H होगा। आ स्ट्रीट ऑर्गन, आ गिटार या फिर आ बेबी क्राइंग, कौन सी आवाज़ उसे सुनाई देती थी ये हमें बताना है। तो उसको एक स्ट्रीट ऑर्गन की आवाज़ सुनाई देती थी, ये इसका राइट आंसर होगा। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, टू इसका राइट आंसर होगा। फिर अगला सवाल है how was Evelyn intended to cope with love. देखिए एवलिन किस तरह, आ, जो कह सकते हैं क्लोप के साथ किस तरह इंटेंट था ये हमें बताना है। एरोप्लेन के द्वारा, आ, ट्रेन में, बोट या फिर फुट, ये हमें बताना है। तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा बच्चों by boat. Option number three क्या हो जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा। फिर अगला सवाल है हमारे पास what was old Hagbards answer to the wondering question of the people of the world. देखिए जो ओल्ड हैगबर्ट्स है वो पूरी दुनिया क्वेश्चन जवाब क्यों दे रहा था, उसकी इच्छा, my choice, I like it, for the present या फिर माइंड योर ओन वर्क। तो इसका राइट आंसर क्या होगा बच्चों, वो होगा option number three for the present, option number three इसका राइट आंसर होगा। फिर अगला सवाल है who was the only person with whom and one captain said. देखिए किसके साथ बेसिकली कैप्टन अपने फीलिंग शेयर करता था ये हमें बताना है। तो कैप्टन किसके साथ देखिए अपने फीलिंग शेयर करता था, उनका नाम क्या था, Bessie Corbett. Option number A क्या हो जाएगा या फिर वन नंबर राइट आंसर हो जाएगा। फिर अगला हमारे पास when D R Margolin saw in the wedding. देखिए डी आर मार्गोलिन ने किसे शादी में देखा जिससे वो एक्सट्रीमली शॉक्ड हो गए, तो ये हमें सवाल में पूछा गया था। तो उन्होंने किसको देखा, तो उन्होंने रेजल को देखा था। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा बच्चों इसका थ्री इसका राइट आंसर हो जाएगा। फिर अगला सवाल है what was needed in a Jewish community to get. देखिए जूइश कम्युनिटी में नहीं, जूइश जो समुदाय है उनमें क्या जरूरत है ताकि वो शादी कर सके, ये हमें बताया गया। और चार ऑप्शन दिए गए, एक penny, big amount of money, ring या फिर मंगलसूत्र और सिंदूर, क्या चाहिए ये हमें बताया गया, ठीक है। तो यहाँ पर उनको क्या चाहिए, तो एक पेनी की देखिए आवश्यकता होती है। ऑप्शन नंबर क्या होगा वन इसका राइट आंसर हो जाएगा। फिर अगला सवाल आपसे पूछा हुआ है as per as the story who are the best imitators in the world. देखिए जो हमारे कहानी में बताया गया उस कहानी में देखिए सबसे अच्छा इमिटेटर्स कौन है ये हमें बताना है। मंकी को, चिल्ड्रन को, पैरेट्स को या फिर नन ऑफ these. तो इनको किसको बताया गया, वो बच्चों को बताया गया। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा इसका टू आंसर हो जाएगा। फिर अगला सवाल है how much did each ticket of Buddha temple go. देखिए एक बुद्धा टेम्पल का जो जाने टिकट है बेसिकली वो कितना बैठता था ये बताना। और डॉलर का देखिए स्पेलिंग गलती लिखा हुआ है, गलती टाइप हो गया और D O double L A R होगा, तो आप लोग सही लिखिएगा, गलत मत आप लोग करिएगा, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा बच्चों हमारे पास, इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारे पास ऑप्शन नंबर एक फाइव डॉलर उसका क्या था, कॉस्ट था, ऑप्शन नंबर वन। फिर अगला सवाल है हमारे पास, विलियम बेक वाज बॉर्न। देखिए विलियम बेक का जो जन्म हुआ था कहाँ हुआ था, बोस्टन, ग्लासगो, ग्लासगो, फिर हमारे पास डबलिन या फिर लंदन। तो उनका जन्म कहाँ हुआ था, उनका जन्म हुआ था लंदन में, इसलिए ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, फोर इसका राइट आंसर हो जाएगा। फिर अगला सवाल है what is the poet of, देखिए पॉइंट जो ट्रीज चैप्टर है हमारे पास, जो पॉइंट है उसके जो लेखक है उसका नाम हमें बताना, उसके लेखक का नाम क्या याद रखिएगा, पूछा जाता एग्जाम में एमिली डिकिंसन। ऑप्शन नंबर क्या होगा, ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा बच्चों हमारे पास टू इसका राइट आंसर हो जाएगा। फिर अगला सवाल है what kind of the day is described in the poem. देखिए ट्रीज जो चैप्टर में किस डे के बारे में, मतलब कौन से दिन चल रहा था मौसम बताना बेसिकली, तो वहाँ पर कौन सा मौसम चल रहा था, समर डे यानी गर्मी के दिन चल रहा था। ऑप्शन नंबर थ्री इसका राइट आंसर हो जाएगा। फिर अगला है what are the two companions of the swan. देखिए जो स्वान थे उनको क्या दो कंपेनियन थे बताने, सहपाठी कौन थे बेसिकली, स्ट्रीम, एयर, दोनों या फिर नन ऑफ दी, इनमें से कोई नहीं, तो दोनों ही होगा क्योंकि सहपाठी बताना है, तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा three, both one and two right है, ठीक है। फिर अगला सवाल है what does रूसेस, देखिए रूसेस का मतलब जो हमारा पोएम है the wild swans at Coole, ठीक है, इसमें रूसेस का मतलब क्या हमें बताना है, तो इसमें हो जाएगा a type of long grass that grows, यहाँ ग्रास होगा, ठीक है, यहाँ पर एक टाइप का लंबा ग्रास है जो पानी के नजदीक उगता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर क्या होगा वन इसका राइट आंसर होगा। फिर अगला सवाल है हमें पोएट का नाम बताना है, टाइम एंड अगेन, ठीक है, टाइम एंड टाइम अगेन के जो लेखक है उसका नाम क्या है, तो ए के रामानुजन इनका क्या है नाम है। फिर अगला सवाल है who is the writer of freedom. देखिए फ्रीडम चैप्टर के जो राइटर है उनका नाम क्या बताना, तो उनका राइटर याद रखिएगा जी बी शॉ उनका नाम है। फिल्म मेकिंग स्टार्ट हुई, देखिए जो फिल्म मेकिंग होती है वो किससे स्टार्ट किया जाता है, तो एक आइडिया, एक बेसिक पर्पस होता है, एक आइडिया होता है जिसके द्वारा कोई फिल्म को बनाया जाता है। तो ऑप्शन नंबर क्या होगा थ्री इसका राइट आंसर हो जाएगा। फिर अगला है what was a very imperfect technician technical basis for, देखिए कोई भी एक कह सकते हैं फिल्म के लिए एक क्या इंपरफेक्ट टेक्निकल बेसिस होता है ये बताना है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, वो स्क्रिप्ट होता है। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा टू इसका राइट आंसर हो जाएगा। फिर थर्टी नाइन नंबर फिर हमें वाई द नोवेल्स मैटर, इसके लेखक का नाम बताना है, तो इसके जो लेखक है देखिए उसके लेखक का नाम D H Lawrence, option number three है इसका राइट आंसर। फिर अगला हमारे पास who directs our whole body, कौन हमारे बॉडी होल बॉडी को डायरेक्ट करता है, ऑब्वियसली बात है ब्रेन होगा ना, जो हमारे ब्रेन को हमारे शरीर कंट्रोल करता है, तो ऑप्शन नंबर वन क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो ये आप लोग यहाँ ट्वेंटी होना चाहिए था, ठीक है, ये ट्वेंटी नंबर कंप्लीट होता है हमारा। चलिए बाकी सवालों को बताता हूँ कि who is the dreamer here, तो कौन ड्रीमर है देखिए ये हम बताना, राइटर, राइटर्स का हस्बैंड, हाउस की बेटी या फिर कोई नहीं यहाँ पर बताया है। तो यहाँ पर देखिए कौन राइटर है, तो वो है राइटर साहब ही क्या है हमारे ड्रीमर है जो सपने देखते हैं। ऑप्शन नंबर वन क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर हो जाएगा। फिर अगला है what was the Evelyn feeling at the hour at the hour of departure. देखिए डिपार्चर के टाइम में एवलिन को देखिए क्या होता था, क्या फीलिंग लगती थी ये हमें बताना है। तो वो क्या होते थे, चिंतित हो जाते थे, वो गॉड से प्रे भी करते थे, वो इमोशनलेस और इमोशनलेस भी हो जाते इस समय में, इसलिए ऑप्शन नंबर क्या होगा फोर इसका राइट आंसर हो जाएगा। फिर जो ब्रदर है एवलिन के वो कौन थे उनका नाम बताना, उनका नाम क्या है याद रखिएगा, उनके दो भाई थे, एक हैरी एक अर्नेस्ट, इसलिए दोनों ऑप्शन सही है, बोथ टू एंड थ्री। फिर ऑथर ऑफ द स्टोरी जो टुमारो कह सकते हैं, टुमारो जो कहानी है उसके लेखक का नाम हमें बताना है, तो उसके लेखक का नाम क्या है जोसेफ कॉनराड।
ऑप्शन नंबर थ्री क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर हो जाएगा। फिर अगला सवाल है हमारे पास, कैप्टन हगबर्ट सन वाज लॉस्ट। देखिए जो उसके कैप्टन हगबर्ट के जो बेटे थे वो कितने साल तक खोने के बाद वापस लौटे थे ये हमें बताना है। तो कितने साल खो के लौटे थे वो सोलह साल। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा टू इसका राइट आंसर हो जाएगा। फिर अगला है what did Greta do after being converted in. देखिए ग्रेटा ने क्या किया जब वो ज्यू कम्युनिटी यानी ज्यू सब कह सकते हैं ज्यूइश जो समुदाय है उसमें बदलने के बाद उसने क्या किया था ये हमें बताना है। तो उन्होंने क्या किया था, पहले तो वो अपने एक फ्रेंड बनाई थी ज्यूइश समन के साथ दोस्ती की, वो ज्वाइन हुई थी हेडसे के साथ और वो लर्न सीख चुकी थी, जो ज्यूइश जो डिश खाते हैं वो बनाना सीख चुकी थी। इसलिए तीनों ही ऑप्शन यहाँ पर सही है, इसलिए ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर। फिर अगला हमारे पास doctor Solomon was suffering from which kind of. देखिए डॉक्टर सोलोमन को देखिए किस प्रकार बीमारी हुई थी ये बताना है, तो उनको एक बीमारी थी इसका नाम है हाइपोकॉन्ड्रिया। अगर आपने देखिए थोड़ा सा चैप्टर का नॉलेज आपको होना चाहिए तभी आप क्वेश्चन को हल कर सकते हैं एग्जाम में। फिर अगला सवाल है what was the standard height mention for kids in the bus in. देखिए जो बच्चों लोग को हाइट होता है मैक्सिमम कि बच्चों लोग बस में कितना हाइट होना चाहिए हमें बताना है, चैप्टर के अकॉर्डिंग बताना अपने नहीं तो कम से कम 110 सेंटीमीटर। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा टू इसका राइट आंसर हो जाएगा। फिर अगला सवाल हमारे पास who insulted Tao Ying at the temple and. देखिए ताओ इंग के किसने इंसल्ट किया था टेम्पल के एंट्रेंस में यह हमें बताना है। तो उनका जो गार्ड थे टेम्पल के उन्होंने बेसिकली उनकी बेइज्जती की थी, इसलिए ऑप्शन नंबर टू क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर होगा। फिर अगला है accompanying many of Blake's poem. देखिए एकम्पनी क्या है, ब्लैक्स पोएम का एक्सप्लेनेशन है, कॉमिक बुक है, किस प्रकार का ये हमें बताना है। तो किस प्रकार का है वो इलस्ट्रेशन है। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा फोर इसका राइट आंसर हो जाएगा। फिर अगला सवाल है हमारे पास कि who was Psalteries of summer refer, Psalteries summer ये किसको रेफर किया जा रहा है ये हमें बताना है। ये किसको रेफर है, music of the summer. Option number two इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए द थीम क्या है, जो ट्रीज चैप्टर उसका क्या थीम है हमें ये बताना है। तो इस चैप्टर थीम है ब्यूटी ऑफ नेचर, ठीक है, प्रकृति का सौंदर्य ये बताना इसका थीम है। तो ऑप्शन नंबर वन क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर होगा। फिर अगला है was poet successful in counting the swans in. देखिए जो पोएट है वो क्या सक्सेसफुल होता है स्वान्स की गिनती करने फर्स्ट अटेम्प्ट में, ये हमें बताना है। तो नहीं, वो सक्सेसफुल पोएट नहीं होता, इसलिए ऑप्शन नंबर टू इसका राइट आंसर होगा। फिर what kind of sound did poet mention for swan. देखिए किस प्रकार का जो साउंड है पोएट ने यहाँ मेंशन किया है स्वान्स के लिए, ये हमें बताना है। तो किस प्रकार का साउंड था, वो एक beauty bell beat of wings था, ठीक है, ऑप्शन नंबर वन इसका राइट आंसर हो जाएगा। फिर who are the donors of the clock towers. देखिए क्लॉक टावर्स के डोनर्स कौन थे ये हमें बताना है। तो कौन थे, रिलीजियस पीपल भी थे और पॉलिटिशियन दोनों थे, इसलिए बोथ वन एंड टू इसका राइट आंसर होगा। फिर अगला है which of the following is the kind of slavery. देखिए इनमें से कौन सा एक स्लेवरी मतलब गुलाम का कह सकते हैं तरीका, कह सकते काइंड मतलब प्रकार है, नेचुरल होता है, ह्यूमन मेड या दोनों सही है यहाँ पर। तो देखिए ये दो दोनों प्रकार से होता है, इसलिए ऑप्शन नंबर थ्री क्या होगा, राइट आंसर हो जाएगा। फिर अगला सवाल है at the age of ten, दस वर्ष की उम्र में जो ऑथर है वो अपने फर्स्ट टॉय रिसीव करते वो क्या था ये हमें बताना है। तो क्या था, एक, एक फिल्म प्रोजेक्टर था। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा टू इसका राइट आंसर होगा। फिर what is the meaning of term conjurer. देखिए कंजूरर मतलब क्या होता है ये हमें बताना है। और यहाँ पर वो मूवी वाला सोच लीजिए कंजूरिंग वाला, यहाँ पर एक परफॉर्म एक पर्सन होता है जो मैजिकल ट्रिक्स परफॉर्म करता है, उसे बोला जाता है कंजूर, ना कि कंजूरिंग मूवी आप लोग सोच कर टिक करके जाइएगा, ठीक है। फिर देखिए यहाँ पर मी अलाइव ends at my dash why the novel. देखिए ये लाइन हमें एक चैप्टर हमारा जो कहानी है उससे देखिए हमें भरना है। तो यहाँ पर क्या भराएगा देखिए हमारे पास वो होगा option number two finger tips, इसका क्या हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा। और अगला सवाल है पीपल कंसीडर, देखिए लोग अपने बॉडी को कंसीडर करते हैं किस प्रकार से, तो एक बोतल की तरह सही है, टिन या कैन की तरह, वेजल की तरह कह सकते हैं, या फिर ऑल ऑफ द, तो ऑल ऑफ द अबव क्या हो जाएगा यहाँ पर, इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो ये थे बच्चों आप सभी बच्चों के लिए क्लास ट्वेल्थ इंग्लिश इलेक्टिव के चालीस इंपॉर्टेंट MCQ. और अगर आपको अगला वीडियो चाहिए तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, जितना हो सके अपने दोस्तों को देखिए शेयर कर दीजिएगा, ताकि आप सभी बच्चों को जो मेरी मेहनत है वीडियो बनाने में थोड़ी सी यहाँ सफल हो सके। तो क्योंकि यूट्यूब के द्वारा देखिए थोड़ा सा कह सकते हैं चैनल को डाउन कर दिया कि जिसके बच्चों पर रीच नहीं पहुंच पा रहा, तो अगर आप लोग थोड़ा शेयर कर दीजिएगा तो मेरे भी देखिए थोड़ा सा आसानी होगी बच्चों को वीडियो पर कंटेंट पहुंचाने में, और आप सभी बच्चों को देखिए फ़ायदा हो जाएगा। तो चलते मिलते नेक्स्ट वीडियो पे। वीडियो पसंद आओ तो वीडियो को लाइक करके शेयर जरूर कर दीजिएगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।